समंदर में दुश्मन की पंडुबी के खिलाब भारत का कोई जवाब नहीं भारत के पास पंडुबी का वो अल्टिमेट किलर है जिसकी बराबरी में ना तो पाकिस्तान के पास कुछ है और ना ही चीन के पास जिहां हम बात कर रहे हैं पोजाईडर 8i विमान की ये विमान दुश्मन की पंडुब्यों को समंदर की गहराईओं से खोच कर तबाह कर सकता है लंबी दूरी के मिशन में ये आराम से अन्जाम दे सकता है पी एट आई विमान उसकी तरफ आने वाले खत्रे से अगाह करता है रक्षा विश्यशक्यों के अनुसाद पी एट आई दो धारी तलवार की तरह है जो एंटी सबमरीन और एंटी सर्फेस वार्ट फेर को अन्जाम देने में सक्षम है यानि हवा में उड़ते हुए समंदर की गहराई में पंडुबी और सता पर मौझूद दुश्मनों के जहाजों की कब्र खोट सकता है ये एक बार में 907 किलोमेटर प्रती घंटा की रफतार से 2000 किलोमेटर तक उडान भर सकता है पी एट आई में ही बने कमांड सेंटर को जैसे ही दुश्मन की हलचल दिखाई देती है जमीन पर मौझूद कमांड सेंटर भी फोरण एक्टिबेट हो जाता है और कुछे मिंटों में पी एट आई को दुश्मन को रोकने के लिए रवान कर दिया जाता है अमेरिका से खरीदा गया हत्यारों से लैज के विमां हिन महासागर का सबसे बड़ा रख्षक है हिन महासागर में पी एट आई की तैनापी चीन पाकिस्तान के लिए परिशानी का सबग है क्योंकि चीन समंदर में अपने बर्चस्व के लिए चालबाजी करता रहता है और पी एट आई तो वो है जो समुझ की गहराई में दुश्मन पंडूग्यों को कलाश कर उसे दबाख कर देता है यानि चीन पाकिस्तान के लिए हिंद महासागर में हिंदूस्तानी हंटर पी एट आई है इंडियन नेडी पी एट आई एरक्राप की मदब से हिंद महासागर पर अपना तब दबाब बनाए हुए है